सो हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। दोस्तों Airforce Group C भर्ती परीक्षा को लेकर के अभी भी काफ़ी कैंडिडेट्स को जो है बहुत सारे डाउट्स हैं, क्योंकि वीडियो के नीचे कमेंट में आप लोग भर भर के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में जो है मैं आप लोगों के सारे सवालों के जवाब देने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि सर एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करें। अभी भी जो है काफ़ी कैंडिडेट्स को डाउट है कि सर एप्लीकेशन फॉर्म जो है इसका कहाँ पर मिलेगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है हमने हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दिया है। तो अगर आप लोग टेलीग्राम यूज़ करते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के नीचे Description में आपको दी गई है, आप वहाँ से जो है एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो है अगर आप लोग टेलीग्राम यूज़ नहीं करते तो आप कुछ बड़ी साइटें हैं जैसे कि फ्री जॉब अलर्ट हो गई, तो उनसे जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन कवर हो गया। उसके बाद में क्वेश्चन आता है आप लोगों का कि सर वैकेंसी जो है ये परमानेंट है या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, क्योंकि क्या होता है कि काफ़ी सिविलियन वैकेंसी जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस होती है। तो मैं आप लोगों का ये डाउट क्लियर कर देता हूँ कि ये जो वैकेंसी है वो हंड्रेड परसेंट परमानेंट है, यानी कि आपके एयरमैन की तरह जो है हंड्रेड परसेंट परमानेंट वैकेंसी है। इसमें जो है आप लोगों की सिविलियन वैकेंसी जो है ये परमानेंट है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर नहीं है। ठीक है, चलिए ये भी एक डाउट आपका क्लियर हो गया। उसके बाद में काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर एप्लीकेशन जो है वो कौन से एड्रेस पर सेंड करना है। ठीक है, ये चीज़ अभी भी काफ़ी लोगों को जो है समझ नहीं आई है कि कौन से एड्रेस पर जो है एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना है। तो चलिए मैं एक एग्जांपल के तौर पर आपको बता देता हूं कि कैसे जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना है। तो समझ लीजिए कि आपको जो है कोई यूनिट में अप्लाई करना है, जैसे कि वेस्टर्न एयर कमांड में जो है आपको अप्लाई करना है। ठीक है, और वेस्टर्न एयर कमांड में जो है आपको कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, तो समझ लीजिए कि आपको जो है कुक की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। ठीक है, वेस्टर्न एयर कमांड की यूनिट में आपको कुक की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। तो देखिए जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं जिस यूनिट में, उस पोस्ट के सामने जो है आपको पोस्टल एड्रेस दिख जाएगा। तो देखिए ये पोस्टल एड्रेस आपको यहाँ पर दिया गया है, commanding officer headquarter western air command. ठीक है, ये वाला जो पूरा एड्रेस है ये आपको एनवेलप पर लिख के इस एड्रेस पे जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म भेजना होगा। ठीक है, तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि आपको कौन से एड्रेस पर जो है एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, जिस भी यूनिट में, उस पोस्ट के सामने जो है आप लोगों को एड्रेस दिया हुआ है, उस पोस्ट के एड्रेस पे जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना है। ठीक है, तो ये डाउट आप लोग क्लियर कर लीजिए। एक बार फिर से मैं आपको जो है एक और एग्जांपल लेके बता देता हूँ। जैसे कि देखिए समझ लीजिए कि आपको जो है कोई दूसरी यूनिट में अप्लाई करना है, तो यूनिट हो गई समझ लीजिए कि ट्रेनिंग कमांड, ठीक है। समझ लीजिए कि आपको ट्रेनिंग कमांड में एक पोस्ट है एलडीसी, ठीक है, इसके लिए आपको जो है अप्लाई करना है। तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को कहाँ पर सेंड करेंगे, तो आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म को इसके सामने जो दिया गया पोस्टल एड्रेस है उस पर सेंड करेंगे। जैसे कि ये दिया हुआ है कमांडिंग ऑफिसर ट्रेनिंग कमांड, ठीक है। तो इसमें जो है आप लोग ये पूरा एड्रेस लिख करके इस पर जो है एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करेंगे। तो I hope आप लोगों का ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है कौन से एड्रेस पर। उसके बाद में काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करें या फिर न करें, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपका ये डाउट क्लियर कर देता हूँ कि आप जो है एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में कि आप जो है एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते या फिर only one person can apply for one post, ऐसा जो है नोटिफिकेशन में कहीं भी मेंशन नहीं किया हुआ है। तो इसका मतलब ये हो जाता है कि आप जो है एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म अलग अलग सेंड करने हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो है एक ही एप्लीकेशन फॉर्म पर दो पोस्ट की नाम लिख करके भेज दें, ठीक है। आपको जो है सेपरेट एप्लीकेशन फॉर्म भेजने हैं सेपरेट पोस्ट के लिए, ठीक है। लेकिन इसमें जो है आपको एक आगे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। प्रॉब्लम क्या होगी, समझ लीजिए कि जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा तो एग्जाम जो है दोनों पोस्ट के लिए यदि सेम डे हो गया, ठीक है, तो वहाँ पर जो है आपको प्रॉब्लम आ सकती है कि आप कौन सा एग्जाम देंगे, ठीक है। लेकिन ये कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है कि आप जो है एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आपको एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना है या फिर एक से अधिक पोस्टों के लिए अप्लाई करना है। तो ये चीज़ जो है आपके ऊपर डिपेंड करती है टोटली कि आप जो है कितनी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, क्योंकि अगर आपका एग्जाम सेम डे हो गया तो आप जो है सारे एग्जाम्स तो नहीं भी दे पाएंगे, एक ही एग्जाम दे पाएंगे। तो इसलिए ये जो है मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आप जो है कितनी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। चलिए, ये डाउट भी आपका क्लियर हो गया। उसके बाद में काफ़ी लोगों ने अभी भी जो है कमेंट के नीचे पूछा है कि सर सिविलियन में जो है यूनिफॉर्म मिलती है ब्लू वाली या फिर नहीं मिलती, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल यूनिफॉर्म जो होती है ब्लू यूनिफॉर्म, वो आपको जो है सिविलियन वालों को नहीं दी जाती, ठीक है। बाकी अदर सुविधाएं आपको दी जाती है, जैसे कि मेडिकल कैंटीन वगैरह की आपको फैसिलिटी मिलती है, लेकिन आपको जो है यूनिफॉर्म की फैसिलिटी नहीं मिलती है, यानी कि आपको यूनिफॉर्म जो है नहीं दी जाती। इसके अलावा जो है काफ़ी स्टेशन जो होते हैं एयरफोर्स के, वहाँ पर जो है आपको एक टी शर्ट दी जाती है जिस पर इंडियन एयरफोर्स का लोगो बना हुआ रहता है और उनके पीछे लिखा हुआ रहता है सिविलियंस। तो उन पे जो है आपको उस टाइप की एक टी शर्ट वगैरह दी जाती है, ट्राउज़र वगैरह आपको दिए जाते हैं, लेकिन इंडियन एयरफोर्स की जो ऑफिशियल यूनिफॉर्म है ब्लू यूनिफॉर्म, वो आपको वहाँ पर नहीं दी जाती। तो ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए कि आपको ऑफिशियल यूनिफॉर्म नहीं मिलने वाली है, ठीक है। चलिए, उसके बाद में जो है मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा टेस्टबुक डॉट कॉम और उसकी एप्लीकेशन के बारे में। अगर आप लोग नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड इनमें से किसी भी एग्जाम के लिए यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है टेस्टबुक को प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि टेस्टबुक पर जो है आपको सिलेबस और पेपर पैटर्न इन दोनों के अकॉर्डिंग जो है आपको टेस्ट सीरीज देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोग भी जो है अभी इसके लिए एनरोल कीजिए, क्योंकि अभी टेस्टबुक पर जो है deal of the month sale चल रही है, जिसमें कि क्या है कि आपको नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड इनके अलावा भी अदर गवर्नमेंट एग्जाम्स के बारह हज़ार प्लस मॉक टेस्ट देखने को मिल जाएंगे, वो भी सिर्फ टू नाइन नाइन यानी कि दो सौ रुपये में। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोग हमारा कूपन कोड DP10 यूज़ करते हैं तो आप लोगों को जो है थर्टी रुपीज़ का एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो अभी जाइए और इसके लिए एनरोल कीजिए टेस्टबुक डॉट कॉम और उसकी एप्लीकेशन की लिंक जो है वीडियो के नीचे Description बॉक्स में दी गई है, ठीक है। चलिए इसके बाद में जो है काफ़ी लोगों ने अभी भी मुझसे पूछा है कि सर इसका एडमिट कार्ड जो है कब तक आ सकता है। तो चलिए मैं आपका ये डाउट भी क्लियर कर देता हूँ। देखिए 2 मई जो है आपकी लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को पहुंचाने की एयरफोर्स स्टेशन तक, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं 2 मई तक जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। इससे ज़्यादा देर होगी तो वहाँ पर जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए ये चीज़ हो गई। अब देखिए ऑफलाइन वैकेंसी जो होती है उसमें थोड़ा ज़्यादा प्रोसेस लंबा चलता है। तो आप लोगों का जो एडमिट कार्ड आने की बात है, मैं आप लोगों को बता दूं कि आपका एडमिट कार्ड जो है वो जुलाई एंड तक आ सकता है, ठीक है। यानी कि आपका जुलाई एंड तक जो है एडमिट कार्ड आएगा, उसके बाद में जो है अगस्त में आपका एग्जाम हो सकता है, ठीक है। यानी कि जो है ऑफलाइन वैकेंसी जो होती है इनकी प्रोसेस थोड़ी लंबी चलती है। इसके अलावा पहले भी जो है अभी एयरफोर्स की भर्ती आई थी सिविलियन वालों की, ठीक है, तो उसमें भी जो है अभी तक उनके भी एडमिट कार्ड नहीं आए हैं, ठीक है। चलिए पहले वो वैकेंसी क्लियर होगी, उसके बाद में ये वैकेंसी जो है क्लियर कराई जाएगी, या फिर हो सकता है कि ये दोनों वैकेंसी जो है साथ में क्लियर करवाई जाए, ठीक है। तो एग्जाम जो है वो आप लोगों का अगस्त से पहले तो नहीं ही होना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों को अभी भी कोई डाउट है या फिर मुझसे कोई पर्सनल बातचीत करनी है या फिर कुछ पूछना है तो आप लोग एक काम कर सकते हो, इंस्टाग्राम की जो है लिंक आपको मैंने Description बॉक्स में दी रखी है मेरी आईडी की, तो आप जो है वहाँ पर मुझसे एक्सेस कर सकते हो और वहाँ पर जो है मुझसे बातचीत कर सकते हो। मैं आप लोगों को जो है कोशिश करूँगा वहाँ पर तुरंत रिप्लाई देने की, ठीक है। और इसके अलावा जो है आप लोग मुझसे टेलीग्राम पर भी बातचीत कर सकते हैं, टेलीग्राम पर मुझे जो है मैसेज कर सकते हैं। आपको जो है टेलीग्राम चैनल और ग्रुप की लिंक जो है आपको नीचे Description बॉक्स में दी गई है, तो आप वहाँ से जो है उसे एक्सेस कर सकते हैं। चलिए आई होप आप लोगों को ये वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से करना है और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हमारे इस चैनल पर जो है आपको इंडियन नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड इन तीनों एग्जाम्स के रिगार्डिंग सभी अपडेट्स दिए जाते हैं और उनकी प्रिपरेशन करवाई जाती है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।